नमस्कार बंधुओं, मैं आप सभी का अपने इस चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही जानकारी भरी वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुआ हूँ। तो दोस्तों, जिन भी लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, आज का जो हमारा इस वीडियो का जो विषय है, वह है, आज हम ये देखेंगे कि हमारे हाथ के अंदर हम किस उंगली को क्या कहते हैं और हर उंगली हमारी जो है वो किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है। तो इसमें मैं आपको हर उंगली के विषय में बताऊँगा कि हमारी कौन सी उंगली किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है और हम उसको हिंदी भाषा में और अंग्रेजी भाषा में क्या कहते हैं। तो दोस्तों, जो हमारी ये सबसे पहली वाली उंगली होती है, तो ये वाली जो उंगली होती है हमारी, इसको हम क्या कहते हैं? index finger. अंग्रेजी में हम इसको क्या कहते हैं? Index finger. और हिंदी भाषा में हम इसको क्या कहते हैं? तर्जनी उंगली। तो दोस्तों, ये वाली जो हमारी उंगली होती है, ये किसको रिप्रेजेंट करती है? यह हमारी गुरु को रिप्रेजेंट करती है, मतलब हमारा गुरु ग्रह को रिप्रेजेंट करती है। तो कौन से ग्रह को रिप्रेजेंट करेगी ये? गुरु। ठीक है। उसके बाद ये जो हमारी दूसरी वाली उंगली है, इसको हम क्या कहते हैं अंग्रेजी भाषा में? Middle finger. क्या कहते हैं? Middle finger. Middle finger का मतलब है यह हमारी बीच वाली उंगली है, इसलिए हम इसको middle finger कहते हैं। हिंदी भाषा में हम इसको क्या कहते हैं? मध्यमा। मध्यमा। और ये किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है ये उंगली हमारी? ये जो हमारी उंगली है यह शनि ग्रह को रिप्रेजेंट करती है। किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है? शनि ग्रह को। तो किस ग्रह को रिप्रेजेंट किया इसने? शनि को। इसके बाद हमारी जो तीसरी उंगली आ जाती है, ये वाली, तो इस उंगली को हम क्या कहते हैं? इस उंगली को हम कहते हैं अनामिका। हिंदी भाषा में, हिंदी भाषा में हम इसको क्या कहेंगे? अनामिका।
अनामिका। इसको क्या कहेंगे हम? अनामिका। और ये किस ग्रह को रिप्रेजेंट करेगी? ये जो हमारी उंगली है, यह सूर्य को रिप्रेजेंट करती है। अंग्रेजी भाषा में हम इस उंगली को क्या कहते हैं? ring finger. क्या कहते हैं? Ring finger. जो हमारी सबसे छोटी वाली जो उंगली है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं कनिष्ठा। ज्योतिष भाषा में हम इसको क्या कहते हैं? कनिष्ठा। क्या कहते हैं? कनिष्ठा। और अंग्रेजी भाषा में हम इसको क्या कहते हैं? लिटिल finger. कुछ लोग इस उंगली को बेबी finger भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Baby finger. ये जो उंगली है ये किसको रिप्रेजेंट करती है? यह रिप्रेजेंट करती है बुध को। किसको? बुध ग्रह को रिप्रेजेंट करती है। इसके बाद दोस्तों हमारा आ जाता है अंगूठा। कौन सा आ जाता है हमारा? अंगूठा आ जाता है। हिंदी भाषा में हम इसको क्या कहते हैं? अनुष्ठ। और अंग्रेजी भाषा में सबको पता ही है, हम कह देते हैं हम इसको। और ये जो हमारा अंगूठा है ये किस ग्रह को रिप्रेजेंट करता है? शुक्र। तो दोस्तों इस प्रकार मैंने आपको आपकी पांचों उंगलियों के बारे में बताया कि आपका कौन सी उंगली किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है, हम उसको हिंदी भाषा में क्या कहते हैं और अंग्रेजी भाषा में क्या कहते हैं। एक बार दोबारा से हम जानेंगे। जो आपकी सबसे पहली जो उंगली है इसको हम हिंदी भाषा में कहते हैं तर्जनी, अंग्रेजी भाषा में हम इसको कहते हैं index finger, और ये किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है? गुरु को। दूसरी वाली उंगली को कहते हैं हम middle finger, हिंदी भाषा में हम इसको कहते हैं मध्यमा, और ये किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है? शनि को। तीसरी जो उंगली है इसको हम अंग्रेजी भाषा में कहते हैं ring finger, हिंदी भाषा में हम इसको कहते हैं अनामिका, और किसको रिप्रेजेंट करती है ये? सूर्य को। इसके बाद हमारी सबसे छोटे वाली उंगली है, इसको हम कहते हैं कनिष्ठा। अंग्रेजी भाषा में कहते हैं हम इसको लिटिल finger या बेबी finger. और किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है? बुध को। उसके बाद हमारा आ जाता है अनुष्ठ। इंग्लिश भाषा में हम इसको कहते हैं थंब। और किस ग्रह को रिप्रेजेंट करता है हमारा अनुष्ठ? शुक्र ग्रह को। इसके पश्चात दोस्तों हम ये देखेंगे कि हमारे जो ये कुल ग्रह हैं, ये अभी तक कितने ग्रह हुए हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच ग्रह हुए हैं। तो हमारे हाथ के अंदर तो जो ज्योतिष है उसके अंदर कुल मिलाकर कितने ग्रह होते हैं? सात ग्रह होते हैं। पर इसमें तो हमारी जो उंगलियां हैं उनमें तो पांच ही ग्रह दिखा रहे हैं, तो बाकी ग्रह कहाँ होते हैं हमारे? तो उनके लिए कोई अनुष्ठ नहीं बनाए गए हैं, उनके लिए कोई पार्ट नहीं है, वह हमारे हाथ के अंदर होते हैं। वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं हम किस किस पार्ट को कहते हैं। देखिए, ये जो हमारा स्थान है, जो हमारी उंगली के यहाँ पे है, यहाँ से हमारी कौन सी रेखा निकलती है? हृदय रेखा निकलती है यहाँ से ना, ऐसे, ठीक है। और हमारे अनुष्ठ के थोड़ा सा यहाँ से कौन सी जीवन जीवन रेखा निकलती है हमारी, बिल्कुल इस जगह से हमारी कौन सी रेखा निकलती है? ये हमारी निकलती है बुद्धि रेखा, ठीक है। तो इस प्रकार तीन रेखाएं हमारी निकलती हैं। तो ये जो स्थान बीच का स्थान है, ये वाला स्थान, तो इस स्थान को हम क्या कहते हैं? मंगल। मंगल स्थान है ये हमारा मंगल, ठीक है। वैसे हम ज्योतिष शास्त्र में इसको मंगल पर्वत कहते हैं। पर्वतों के विषय में मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आपके थोड़ा सा बताने के लिए कि पांच उंगलियों के सिवाय बाकी जो ग्रह होते हैं वह हमारे हाथ में किस हिस्से पे होते हैं, उसके विषय में मैं आपको बता रहा हूं। अब ये जो आपकी बुद्धि रेखा है, इस बुद्धि रेखा से नीचे का जो ये भाग है, जो यहाँ पे हमारा फूला रहता है, यह किसको रिप्रेजेंट करता है? चंद्र को रिप्रेजेंट करता है। तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? चंद्र को रिप्रेजेंट करता है। तो अब कुल मिला के हमारे कितने पार्ट हो गए हमारी उंगलियों के? तो सात ग्रह पूरे हुए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छठवां मंगल और सातवां चंद्रमा। इसके सिवाय दो हमारे छाया ग्रह होते हैं, राहु और केतु। राहु और केतु कहाँ होंगे हमारे हाथ में?
ये जो आपकी मध्यमा उंगली है, इसको आप फोल्ड कीजिए बिल्कुल सेंटर इस स्थान से फोल्ड कीजिए, जहां पे ये स्थान, ये इस स्थान पे आकर के गिरेगी, ये इस स्थान पे आकर के गिरेगी आपकी जो ये उंगली है। अगर इसको आप फोल्ड करेंगे इस तरह से तो देखिए इस जगह पे आके गिरेगी, आप इसको यहाँ करेंगे तो यहाँ गिरेगी ये। तो ये जो स्थान है इसके अंदर, ये वाला स्थान है जो इसके सेंटर वाला, मध्यमा के नीचे वाला, ये वाला जो स्थान है, इसको हम क्या कहते हैं? राहु स्थान कह सकते हैं आप इसको, राहु। हम राहु के लिए इस स्थान को देखते हैं। और इसके बिल्कुल नीचे जहां पे आपकी जीवन रेखा गिर रही है, ये जहां बिल्कुल नीचे जीवन रेखा गिर रही है, ये स्थान जो है, ये जो स्थान है आपका, इसको हम क्या कहते हैं? केतु। केतु। तो इस प्रकार हमने, मैंने आपको नौ के नौ ग्रहों के बारे में बताया कि हमारे हाथ के अंदर हर उंगली किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है, हर उंगली को हम क्या कहते हैं, हिंदी भाषा में क्या कहते हैं, अंग्रेजी भाषा में क्या कहते हैं, कौन सी उंगली किस ग्रह को रिप्रेजेंट करेगी। एक बार मैं फिर से आपको इसमें बता देता हूं। जो हमारी पहली उंगली है गुरु को प्रदर्शित करती है, दूसरी शनि को, तीसरी सूर्य को, चौथी बुध को, अनुष्ठ जो आपका होता है वो शुक्र को, जो आपकी बुद्धि रेखा है और हृदय रेखा है उसके जो बीच वाला स्थान है वो आपको मंगल को, जो आपकी बुद्धि रेखा के नीचे का है वो चंद्र स्थान को, इसके मंगल के बिल्कुल सेंटर वाला जो पार्ट है वो राहु को, और जो सबसे नीचे वाला जो स्थान है वो केतु को रिप्रेजेंट करेगा। तो इस प्रकार दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में ये बताया कि आपकी कौन सी उंगली किस ग्रह को रिप्रेजेंट करती है, अंग्रेजी भाषा में उसको क्या कहते हैं और हिंदी भाषा में हम उसको क्या कहते हैं। मुझे लगता है आवश्यक रूप से आपको इस वीडियो के द्वारा कुछ जानकारी प्राप्त हुई होगी, आपके ज्ञान में कुछ वृद्धि हुई होगी। अगर दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर से एक नई वीडियो में एक नए विषय के साथ मिलते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।